फ्रेडरिक होलर ने अपनी एक सिंथेसिस की। सिंथेसिस का मतलब देखो, यहां पे नहीं लिखा हुआ है होलर थ्योरी, यहां पे होलर थ्योरी नहीं लिखा है, बर्जिलियस थ्योरी लिखा है। थ्योरी का मतलब जिसका एक्सपेरिमेंटल प्रूफ नहीं हुआ हो, बट सिंथेसिस लिखा है मतलब एक्सपेरिमेंट किया गया है, एक्सपेरिमेंट करके देखा गया है, पता किया गया है। उसके बाद आइए Wholar Synthesis की बात करते हैं, बड़े प्यार से ध्यान से समझिएगा Wholar Synthesis. तो एक साइंटिस्ट है जिनका नाम है बेटा फ्रेडरिक होलर। अब फ्रेडरिक होलर ने, ये इन्हीं के स्टूडेंट थे, बर्जिलियस के स्टूडेंट थे, और बेटा इन्होंने क्या किया, गुरु का गुरु घंटाल कर दिया। ध्यान दीजिए क्या किया इन्होंने, इन्होंने एक्सीडेंटली लेबोरेटरी में ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रिपेयर कर दिया। ध्यान से सुनिएगा, अभी तक बर्जिलियस के हिसाब से ऑर्गेनिक कंपाउंड लेबोरेटरी में नहीं बनता था, नहीं बन सकता था, लेकिन इन्हीं के स्टूडेंट ने गुरुजी की टाई टाई फिस कर दी। गुरुजी का क्या किया इन्होंने, इन्हीं की थ्योरी को गलत प्रूव कर दिया। क्यों? एक्सीडेंटली फ्रेडरिक होलर ने लेबोरेटरी में ऑर्गेनिक कंपाउंड को प्रिपेयर कर दिया। एक्सीडेंटली का मतलब गलती से गलती हो गया। एक्सीडेंटली का मतलब बनाना नहीं चाह रहे थे, ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाने का मकसद नहीं था, लेकिन रिसर्च करते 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 इन्होंने कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड ही बना डाला। आइए समझते हैं। Wholar Synthesis में लिखेंगे कि Wöhler prepared, Wöhler accidentally prepared organic compound, Wöhler accidentally prepared organic compound in laboratory. Wöhler जो है एक्सीडेंटली ऑर्गेनिक कंपाउंड को prepared organic compound in laboratory, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड को बेटा लेबोरेटरी में इन्होंने प्रिपेयर कर दिया एक्सीडेंटली, जानबूझ के नहीं किया, एक्सीडेंटली ऑर्गेनिक कंपाउंड को किया। और इसकी वजह से बेटा क्या हुआ था, हमारे जो बाबा बर्जिलियस थे बड़ी नाराज हुए, क्योंकि बर्जिलियस की थ्योरी बेटा फेल हो गई। वाइटल फोर्स थ्योरी या वीएफटी जिसको हम बोलते हैं, बर्जिलियस थ्योरी मतलब वाइटल फोर्स थ्योरी फेल्ड। बेटा होलर के आने के बाद जो इस, इस ये होलर के गुरु, गु, होलर इस होलर के गुरु बर्जिलियस थे, तो बेटा होलर जो है वो गुरु के ही थ्योरी को गलत प्रूव कर दिया। तो Wöhler accidentally prepared organic compound in laboratory, Berzelius theory बेटा फेल हो गया, वाइटल फोर्स थ्योरी बेटा फेल हो गया। अच्छा जी, अब आ जाओ, Wöhler accidentally prepared organic compound in laboratory के बाद नेक्स्ट हुआ क्या था, ध्यान दीजिएगा। उन्होंने क्या किया था, एक कंपाउंड लिया था KCNO। होलर ने एक कंपाउंड लिया था KCNO, जिसको हम लोग बोलते हैं बेटा पोटेशियम साइनेट। अभी मैं इसका स्ट्रक्चर ही बता दूंगा, क्योंकि जेई वेई के जो बच्चे तैयारी करते हैं उनसे कंपाउंड पूछ के sigma bond pi bond lone pair पूछ लेता है, बताऊंगा अभी। उसके बाद अमोनियम सल्फेट NH4 और ये याद ही रखना पड़ेगा कि होलर ने कौन कौन से कंपाउंड लिया था। तो होलर ने दो कंपाउंड लिया था, पोटेशियम साइनेट और अमोनियम सल्फेट। तो होलर, फ्रेडरिक होलर ने क्या किया, इन दो कंपाउंड्स को मिलाया। फ्रेडरिक होलर ने क्या किया, इन दो कंपाउंड्स को मिलाया और इन दो कंपाउंड से मिला के वो कुछ और बनाना चाह रहे थे, लेकिन गलती से बन कुछ और गया। तो क्या बनाना चाह रहे थे, ध्यान दीजिएगा सर। यहां पे आपको देखने से पता चल रहा होगा, यहां पे आपके देखने से पता चल रहा होगा कि सर यहां पे जो पोटेशियम साइनेट में क्या है, K प्लस दिख रहा है, और साइनेट का मतलब CNO माइनस, ये साइनेट आयन होता है बेटा, ये पोटेशियम है, ये साइनेट आयन होता है CNO माइनस। आ जाओ, यहां पे आपको देखने से पता चल रहा होगा अमोनियम आयन है और यहां पे बेटा सल्फेट आयन है SO4 माइनस टू। तो इस रिएक्शन को कैसे करना है, पहले का प्लस और दूसरे के माइनस को कंबाइन कराना है। ध्यान दीजिएगा, ये पहले का प्लस जो है बेटा, ये खेलते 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 ये क्या, हाँ तो क्या होगा, ये क्या यार कैसा, इसको हटाओ, हाँ चलो, तो बोर्ड जबरदस्त हैंग कर रहा है, पता नहीं क्यों। चलो, तो ये जो पहले वाले का प्लस है दूसरे वाले के माइनस के साथ ऐसा बॉन्ड बनाएगा क्या? पहले वाले का प्लस दूसरे वाले के माइनस के साथ ऐसा बॉन्ड बनाएगा क्या? हाँ, तो पहले का प्लस और दूसरे के माइनस के साथ बॉन्ड बनाएगा, तो दिस इज K2SO4 का बॉन्ड बनेगा प्लस। पहले का प्लस दूसरे के माइनस के साथ बनेगा, ये बन गया पहले का प्लस दूसरे के माइनस के साथ दूसरा। पहले वाला, अगेन देखिए, पहले का प्लस और दूसरे के माइनस के साथ कुछ इस तरह से बॉन्ड बनेगा। पहले का प्लस दूसरे के माइनस के साथ बॉन्ड बनेगा, तो देखो आपके पास NH4CNO बनेगा। पहले का प्लस दूसरे के माइनस के साथ बनेगा, तो दिस इज NH4CNO बनेगा। आइए पोटेशियम साइनेट अमोनियम सल्फेट के साथ रिएक्शन करके पहले का प्लस दूसरे के माइनस के साथ, दूसरे का प्लस पहले के माइनस के साथ, ये बेटा ये बनाना चाह रहे थे, अमोनियम साइनेट बनाना चाह रहे थे। फ्रेडरिक होलर जो थे वो अमोनियम साइनेट बनाना चाह रहे थे, ठीक है ना। This was the expected product. ये जो फ्रेडरिक होलर है इसका एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट ये था, लेकिन बेटा इनसे गलती से मिस्टेक हुआ। इनसे गलती से मिस्टेक ये हुआ कि बेटा थोड़ा सा इन्होंने क्या किया, हीट एंड रीअरेंज, थोड़ा सा इन्होंने हीट किया, रीअरेंज एनसीईआरटी में नहीं लिखा, हम भी नहीं लिखेंगे। इन्होंने हल्का सा हीट किया और हीट करने से ही इनके पास NH2 को NH2 मिल गया। बोर्ड हैंग कर रहा है, सॉरी, NH2 को NH2 मिल गया। तो बेटा आपके सामने ये बन गया यूरिया, और यूरिया जो है बेटा ये बन गया ऑर्गेनिक कंपाउंड। यूरिया जो है क्या है, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है। और बेटा जैसे ही इन्होंने जैसे ही इन्होंने एक्सीडेंटल लिख देता हूं, ये एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट था और ये एक्सीडेंटल प्रोडक्ट हो गया। जैसे ही इन्होंने बनाया ऑर्गेनिक कंपाउंड, बेटा हाहाकार मच गया। हाहाकार मच गया यानी कि लोगों को लगा कि ये हुआ क्या। बर्जिलियस तो बोल रहे थे कि भाई ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाया नहीं जा सकता लेबोरेटरी में, बट होलर हमारे निकले, उन्होंने बोला नहीं ये लो बन तो गया, ये लो बन तो गया। तो एक्सीडेंटली बनाया, लेकिन पहली बार ऑर्गेनिक कंपाउंड लेबोरेटरी में बनता हुआ लोगों को पता चल गया। इस वजह से बर्जिलियस थ्योरी और वाइटल फोर्स थ्योरी फेल हो गया। तो होलर ने बहुत काम आसान कर दिया कि पोटेशियम साइनेट और अमोनियम सल्फेट को जब वो रिएक्ट कराया तो वो बनाना ये चाह रहा था, बट हल्की मुल्क हल्की फुल्की हीटिंग करने से बेटा ऑर्गेनिक कंपाउंड एक्सीडेंटली बन गया। तो जब ऑर्गेनिक जब प्रोडक्ट का टेस्टिंग हुआ तो पता लगा अरे भाई साहब ये तो ऑर्गेनिक कंपाउंड है, और ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो बर्जिलियस गलत बता रहे थे। हां भाई बर्जिलियस गलत बता रहे थे, इसीलिए बर्जिलियस की थ्योरी क्या हो गई, फेल हो गई। नेक्स्ट, अब ध्यान से देखिए, बर्जिलियस की थ्योरी बेटा क्या हो गई, फेल हो गई। अच्छा, तो यहां तक आपने नोट डाउन तो कर लिया होगा। अब नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, बर्जिलियस की थ्योरी फेल हो गई and this is the expected product. Urea की आप, आप मैं आपको बता रहा था कि इसका मैं स्ट्रक्चर भी बताऊंगा, आइए लिखते हैं स्ट्रक्चर भी। आइए अगले स्लाइड पे मैं इसका स्ट्रक्चर भी लिखता हूं। I am in class 11th right now and in Manthan batch, so will NEET 25 be helpful? हाँ बिल्कुल ना बेटा, बिल्कुल हो, होगा दिव्याम सिंह, एब्सोल्युटली होगा। सर होलर बताया क्योंकि एक्सीडेंटल में होता है। हाँ बेटा, एक्सीडेंटली गलती से ही ऑर्गेनिक कंपाउंड लेबोरेटरी में बन गया और लेबोरेटरी में बनने की वजह से बेटा ये थ्योरी फेल हो गई। अब आइए इसके स्ट्रक्चर्स को ध्यान दे, दे लेते हैं। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है, ये एनसीईआरटी में स्ट्रक्चर्स दिया नहीं है बट क्वेश्चन में पूछ लेता है, क्योंकि एनसीईआरटी में दिया है तो मान के चलता है कि आपको इसके स्ट्रक्चर पता होने चाहिए। आइए नेक्स्ट चलते हैं, Wholar Synthesis वाले में ही आपको आगे पढ़ाते हैं। आइए, उन्होंने क्या किया था सर, पोटेशियम साइनेट का रिएक्शन अमोनियम सल्फेट से कराया था। जितनी बार आप बेटा नोट्स में लिखेंगे उतना ही याद होगा। तो इनका एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट क्या था बेटा, एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट था इनका अमोनियम साइनेट। अच्छा, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो सोचते हैं सर K2SO4 का क्या हुआ। अरे बेटा K2SO4 side product है, रिएक्शन से बाहर निकाल दिया होगा, बना K2SO4, उसको मान लो ऐसे चम्मच से निकाल के बाहर रख दिया। ऐसा होता नहीं है चम्मच से निकालना, बट एक क्या होता है प्रोडक्ट को बाहर कर दिया। तो ये एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट था, बट यहां पे क्या किया इन्होंने, हीट किया और आपके सामने बेटा नहीं को नहीं, क्या बोलते हैं इसको, नहीं को नहीं, ये यूरिया बोलते हैं। और इसका स्ट्रक्चर ध्यान दीजिएगा, CO का मतलब C डबल बॉन्ड O है, NH2 का मतलब बेटे ये है, राइट हैंड साइड में NH2 का मतलब बेटे ये है, तो क्या यही यूरिया है? आपको स्ट्रक्चर पता होना चाहिए। नाइट्रोजन जब तीन बॉन्ड बना रहा है तो मेरे प्यारे नमूनों लोन पेयर आएगा, नाइट्रोजन तीन बॉन्ड बना रहा है लोन पेयर आएगा एक, ऑक्सीजन दो बॉन्ड बना रहा है लोन पेयर आएगा दो। आगे जाके आप ऐसे क्वेश्चन देखोगे, find out the lone pair, find out the sigma bond, find out the pi bond. तो यूरिया का ये स्ट्रक्चर होता है। पहली बार पढ़ रहे, ध्यान रखिएगा, ये कुछ चीजें तो आपको याद करनी ही पड़ेंगी बेटा।
आइए KCNO बताते हैं। क्या ये आपको मैंने बताया कि सर इसको हम लोग पोटेशियम साइनेट प्यार से बुला लेते हैं? बेटा आप भी प्यार से बाबू सोना तो बुला ही लेते हो उसको, तो पोटेशियम साइनेट हम बना लेते हैं। पोटेशियम साइनेट क्या है आपके सामने? क्या ये K प्लस है और CNO माइनस है? बोलो जल्दी से। हाँ जी सर, K प्लस है, CNO माइनस है। और सर यहां पे देखोगे K प्लस तो छोड़ो, CNO माइनस को बता देते हैं। देखो C ट्रिपल बॉन्ड N, ये बात क्लियर हो गया। और सर जो O माइनस के साथ इस तरह से बॉन्ड बना लेता है। अब मैं वो बिल्कुल नहीं समझा पाऊंगा कि सर क्यों तीन बॉन्ड क्यों एक बॉन्ड, वो बेटा केमिकल बॉन्डिंग में समझ में आएगी, ठीक है। अभी बताऊंगा अभी तो आपको उल्टी हो जाएगा, तो बता नहीं रहा। O माइनस पे बेटा तीन लोन पेयर है, एक नहीं दो नहीं तीन लोन पेयर है। तो ये K प्लस है और O माइनस KCNO है। KCNO में ऑक्सीजन पे माइनस जाता है, नेगेटिव चार्ज हमेशा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव से जुड़ेगा, इसलिए बेटा ये स्ट्रक्चर हो गया आपके पास, ठीक है। इस पोटेशियम साइनेट के अंदर मेरे प्यारे बच्चों आयोनिक बॉन्ड भी पाया जाता है। जेई मेंस का क्वेश्चन है ये, आप में रिपीट हो सकता है बहुत अच्छे से। इसी के अंदर बेटा कोवलेंट बॉन्ड भी पाया जाता है। तो पोटेशियम साइनेट में ionic bond as well as covalent bond दोनों ही बनता है, ठीक है। आइए K2SO4 में K, अच्छा अमोनियम सल्फेट, अमोनियम सल्फेट का स्ट्रक्चर आप देखिए, मजा आ जाएगा बेटा। ये कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस इससे बनते हैं, इसलिए मैं खाना पूर्ति नहीं कर रहा हूं, पूरा डिटेल में पढ़ा रहा हूं, एक एक अक्षर अक्षर आपको पढ़ा दूंगा, बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए बस। अमोनियम सल्फेट में क्या होता है, दो mole of NH4 plus, ammonium sulphate में two mole of NH4 plus ionic bond बना रहा है SO4 माइनस टू से। Two mole of NH4 plus ionic bond बना रहा होता है S इससे। अच्छा NH4 प्लस आपके पास कैसा होता है, तो NH4 प्लस में नाइट्रोजन बेटे चार सिग्मा बॉन्ड बना रहा होता है और जो प्लस होता है वो नाइट्रोजन पे होता है। क्यों होता है, कैसे होता है, केमिकल बॉन्डिंग में पता लगेगा। आइए SO4 माइनस टू की बात करते हैं तो S डबल बॉन्ड O है, डबल बॉन्ड O है, O माइनस है और O माइनस है। तो ध्यान दीजिए अमोनियम सल्फेट में भी बेटा यहां पे इन दोनों में NH4 प्लस और SO4 माइनस टू में आयोनिक बॉन्ड बनता है। जब भी चार्ज के बीच का बॉन्ड हो, चार्ज के बीच का बॉन्ड आयनिक बॉन्ड होता है। आयनिक बॉन्ड कुछ नहीं है, it is electrostatic force of attraction, जो फिजिक्स में आप पढ़ते हो। फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा, नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा कि चार्जेस के बीच का फोर्स क्या होता है, electrostatic force, K Q one Q two upon R square. बेटा वही है, आयनिक बॉन्ड भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का दूसरा नाम होता है, ठीक है। फिजिक्स में आप इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बोल देते हो, यहां पे आप इसको आयनिक बॉन्ड बोल देते हो। चलो और देखो यहां पे ये जो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बॉन्ड्स हैं, सल्फर और ऑक्सीजन के बॉन्ड्स हैं, ये कोवलेंट बॉन्ड्स ही तो हैं और इसके जेई के बहुत बढ़िया सवाल यहां पे बन जाते हैं। बट NEET में अगले साल एक्सपेक्टेड है कि बेटा आपकी डिफिकल्टी बढ़ेगा, तो डिफिकल्टी थोड़ा बहुत बढ़ेगा, तो ये क्वेश्चन ध्यान रख रहे हैं। और NEET में इस तरह के सवाल बहुत कॉमनली आते हैं, बहुत कॉमनली।
बहुत कॉमनली मतलब पूछोगे तो। चलो नेक्स्ट यहां आ जाओ। यूरिया में, यूरिया में बेटा केवल और केवल कोवलेंट बॉन्ड है, यूरिया में कोई भी आयनिक बॉन्ड नहीं है, यूरिया के अंदर सारे के सारे कोवलेंट बॉन्ड है, ओवरलैप से बने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए। अच्छा, इसमें आपसे पूछेगा कि सर एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट क्या है, तो सर एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट तो हमेशा यही देखना है कि बनाना ये चाह रहा था, अमोनियम साइनेट बनाना चाह रहा था फ्रेडरिक होलर, लेकिन बेचारे की किस्मत कुछ और थी, इसकी किस्मत नहीं, बाबा बर्जिलियस की किस्मत खराब थी, बेचारा वो फेल हो गया। पहली बार ऑर्गेनिक कंपाउंड जो यूरिया है वो लेबोरेटरी में बनके तैयार हो गया। बेटा हाहाकार मच गया चारों तरफ कि भाई बर्जिलियस ने तो बोला था ऑर्गेनिक कंपाउंड लेबोरेटरी में नहीं बना सकते, लेकिन फ्रेडरिक होलर ने बना दिया, काम ही तमाम हो गया।